ये हमारा हाथी और ये हमारा एक सींगी गेंडा। जी हाँ दोस्तों, वन हॉर्न्ड राइनोसोरस, ये हमारी शान है, आन बान है, इंडिया के वाइल्ड लाइफ की जान है। हेलो एवरीवन, मैं हूं jayesh rajgor और स्वागत है आप सभी का इस नए इंटरेस्टिंग यूट्यूब वीडियो में। दोस्तों हम पढ़ रहे हैं क्लास 10th Maharashtra board का Geography. ये है chapter number 5 natural vegetation and wildlife का लेक्चर नंबर 2। जी हां दोस्तों, बहुत ही नन्ना मुन्ना सा प्यारा सा छोटा सा चैप्टर है और पिछले वीडियो में हमने already natural vegetation of Brazil and India cover किया। आज की इस वीडियो में हम वाइल्ड लाइफ के बारे में जानेंगे। जी हां दोस्तों, वाइल्ड एनिमल्स और अलग अलग उनकी स्पीशीज ब्राजील में कैसी हैं, इंडिया में कैसी हैं, इसके बारे में डिटेल में जानने वाले हैं। तो दोस्तों इस वीडियो को अंत तक देखिएगा। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो जरूर से सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन दबाइए, क्योंकि यहां आपको लगातार ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियोस मिलते रहेंगे। साथ ही साथ दोस्तों प्लेलिस्ट सेक्शन में जाइए, वहां आपको चैप्टर वाइज History के और Geography के, पॉलिटिकल Science के भी वीडियोस मिल जाएंगे, तो आप अपनी पढ़ाई वहां से जारी रख सकते हैं। तो चलिए बढ़ते हैं आज के इस वीडियो की ओर। तो दोस्तों जब बात आती है natural vegetation and wildlife की, तो याद रखिए ब्राजील की वाइल्ड लाइफ ये वैरायटी से भरी हुई है। जी हां दोस्तों, अमेज़न के घने जंगल हैं यहां पर और इसीलिए वाइल्ड लाइफ में वैरायटी ऑफ स्पीशीज आपको देखने मिलती है। A greater diversity in wildlife is found in Brazil than any other country in the world. जी हां, दुनिया भर के अलग अलग देशों में यहां पर सबसे ज्यादा जातियां प्रजातियां प्राणियों की पाई जाती हैं। In the swampy areas of the Pantanal, huge anacondas are found in Brazil, iguana pigs, crocodiles, alligators. यहाँ क्रोकोडाइल्स और एलिगेटर्स में फर्क होता है दोस्तों। ये जो हमारे एलिगेटर्स और क्रोकोडाइल्स के बीच का फर्क है, ये उनकी लंबी सी चोंच जैसी नाक से आप आइडेंटिफाई कर सकते हैं। इसके अलावा monkeys, pumas, leopards etcetera are found in Brazil. तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट स्पीशीज हैं, अलग अलग प्रजातियां हैं, डाइवर्सिफाइड है Brazil in wild life animals के साथ। जी हां दोस्तों, अमोंग फिश की बात करें तो पिराना, ये एक खतरनाक सी मछली भी यहां पर बहुत जबरदस्त तरीके से पाई जाती है। Among fish varieties, mainly swordfish are found in seas while pink dolphins and piranhas are found in the rivers. तो ये एक खासियत है यहाँ पर, स्वॉर्डफिश जो है वो समंदर किनारे में बहुत आपको मिलेगी समंदर के अंदर। साथ ही साथ अगर बात करें डॉल्फिन्स और पिरानास की, तो ये आपको रिवर्स में मिलेंगे। कॉन्डोर्स जो काफी ऊंचे उड़ते हैं, ये पंछी भी आपको यहां पर देखने मिलेंगे। Very huge in size and fly high in the sky. Various types of parrots, macaws and flamingos are also part of this bird category. My dear students, in bird की कैटेगरीज में ये कॉन्डोर आपको दिख रहा है यहाँ पर, ये काफी ऊंचा उड़ता है, ये आपको ब्राजील में देखने मिलेगा। साथ ही साथ फ्लेमिंगोज की बात करें, मकाउस की, पैरट्स की बात करें, तो ये भी अलग अलग प्राणी हैं जो आपको यहाँ पर देखने मिलते हैं। Millions of insect varieties are also found here. As a result of these varieties, the wildlife of Brazil is very rich and diverse. तो छोटे मोटे कीड़े मकोड़े हों, इंसेक्ट हों या एलिगेटर्स और क्रोकोडाइल्स हों, पिराना मछली हो या डॉल्फिन, ये सभी प्रजातियां ब्राजील में पाई जाती हैं। दोस्तों इसके अलावा एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आपको याद रखना है, what are the causes of degradation of forest and wildlife in Brazil. तो यहां पर डिग्रेडेशन का प्रश्न जो है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। जी हां दोस्तों, ये प्रश्न जो कि एग्जाम में पूछा जा सकता है, इसका तात्पर्य सिर्फ ये है कि क्यों कमी होती जा रही है प्रजातियों में, क्यों फॉरेस्ट जो है वो पोल्यूटेड होते जा रहे हैं, क्या वजह है इन सब चीजों की जिससे डिग्रेडेशन हो रहा है। डिग्रेडेशन म्हणजे वाघाचे पंजे। जी हां दोस्तों, कमी होत चाललेले आहे तो फॉरेस्ट क्यों कम होते जा रहे हैं, क्या है रीजन वाइल्ड लाइफ के इतने बुरे हालात का। तो यहां पर आंसर बहुत ही सिंपल सा है, degradation of environment is happening due to illegal smuggling. ये घोरक धंधा बंद होना चाहिए my Lord, बहुत ही जरूरी है कि ये गलत काम बंद हो जाएं। Illegal smuggling of wild animals, slash and burn agriculture जिसे रोका कहते हैं, deforestation, pollution etcetera. Brazil is facing these problems today और many endemic species are on the verge of getting extinct because of these issues. इन्हीं इश्यूज की वजह से दोस्तों ब्राजील के अंदर कई अलग अलग खास किस्म की प्रजातियां जो है प्राणियों की वो कम होते जा रही है और रिड्यूस होते जा रहा है उनका पॉपुलेशन। तो इस प्रकार यहां पर ये कुछ कॉजेज हैं, ये एग्जाम के लिए आंसर इंपॉर्टेंट है, स्टार मार्क जरूर कर लीजिएगा। बढ़ते हैं दोस्तों आगे, इंडिया की वाइल्ड लाइफ की बात करें तो दोस्तों ये हमारा हाथी और ये हमारा एक सींगी गेंडा। जी हां दोस्तों, वन हॉर्न्ड राइनोसोरस, ये हमारी शान है, आन बान है, इंडिया के वाइल्ड लाइफ की जान है। India is also a mega diverse country. Do you know, a survey done in 2016 has found that approximately 5831 square kilometre of land under forest in Brazil had already degraded in that year. Terms of wildlife, there are many species of wildlife in India. याद रखिए, elephants are found in hot and humid forest. इसके अलावा one horned rhinoceros are found in swampy marshy lands of Assam. Yes, हमने काजीरंगा नेशनल पार्क के बारे में मराठी के चैप्टर्स में पढ़ाई है पहले, तो ये उसी का एक उदाहरण है। आसाम के अंदर दोस्तों ये एक सिंगी गेंडा पाया जाता है। Wild ass and camels are found in arid lands, यानी जो ऐसे गर्मी वाले डेजर्ट वाले इलाके हैं वहां पर ये गधे वगैरह, डोंकीज वगैरह पाए जाते हैं। Snow leopards and yaks are found in snow capped regions of Himalayas. बर्फीली चट्टानों पे आपको याक और स्नो लेपर्ड्स देखने मिलेंगे। साथ ही साथ दोस्तों Indian bisons, deer, antelopes and monkeys are found in peninsula region. जो हमारा ये वी है ना देश का मैप जो है, आपने अगर ध्यान से देखा है तो पेनिनसुला रीजन के अंदर आपको ये अलग अलग मंकीज, एंटीलोप्स, डियर, बिसन्स वगैरह पाए जाएंगे। India is the only country in the world, हम इकलौते ऐसे देश हैं जहां पर शेर भी है और दोस्तों यहां पर शेर के साथ साथ आपको टाइगर, हाँ टाइगर और लायन दोनों ही यहां पर पाए जाते हैं। ये खासियत हमारे देश की है। इसके अलावा दोस्तों मैं बात करूं अदर वैरायटीज की, तो कोस्टल एरियाज में आपको रिवर्स और कोस्टल एरियाज के अंदर आपको टर्टल्स मिलेंगे, क्रोकोडाइल्स मिलेंगे, कछुए, क्रोकोडाइल्स वगैरह भी मिल जाएंगे यहाँ पे, मगरमच्छ। इसके अलावा घड़ियाल आपको मिलेगा। The forest and wetlands are the shelters of variety of birds like peacock.
यस, ये जो है पीहू पीहू पपीहा बोले, ये गाने तो आपने सुने ही होंगे। ऐसी अलग अलग प्रजातियों के बारे में तो भारत देश मशहूर ही है। हमारा जो पीकॉक है ये जो है ना दोस्तों, ये नेशनल बर्ड माना जाता है और पीकॉक की संख्या आपको मिलेगी यहां पर भारत देश में। Indian bustard, kingfishers, pheasants, ducks, parakeets, cranes and pigeons, कबूतर जा जा जा, जी हां, दुनिया भर के कबूतर भी आपको दिखने मिल जाएंगे हमारे देश में। साथ ही साथ all these species make it a land of unique habitat of wild life. तो इस प्रकार दोस्तों वाइल्ड एनिमल्स हो या आपको बर्ड्स या इंसेक्ट्स की स्पीशीज हो, ब्राजील और इंडिया के अंदर कुछ इस प्रकार की देखने मिलती है। साथ ही साथ एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की बात करूं तो सिमिलर टाइप का क्वेश्चन इंडिया में भी ये पनपता है कि डिग्रेडेशन क्यों हो रहा है, क्यों यहां पर भी कमियां देखने मिल रही हैं वाइल्ड एनिमल्स की संख्या में। तो many species of wild life are on the verge of extinction from India because of poaching, hunting की जाती है, पोल्यूशन किया जाता है, स्मगलिंग वगैरह होती है। यहां पर भी रैपिडली अकरिंग डिफॉरेस्टेशन, जी हां, पेड़ों की कटाई हो रही है, जंगल कम होते जा रहे हैं। एग्जाम्पल चीता जैसे जो महान स्पीशीज हैं वो अब कम होने लगे हैं। टाइगर की भी संख्या ड्रास्टिकली कम हो रही थी, हमने काफी अभियान चलाया और कई ऐसी पॉलिसीज योजनाएं बनाई जिसके जरिए अब थोड़ा सा हम उस लेवल को बढ़ा पाए हैं। The government of India has set up number of national parks, wildlife sanctuaries, bird sanctuaries and biosphere reserves for the protection of wildlife and forest in India. तो इस प्रकार अलग अलग योजनाएं, अलग अलग पॉलिसीज के जरिए ये कोशिश है कि हमारी वाइल्ड लाइफ को थोड़ा सा और निखारा जा सके। उम्मीद करता हूं दोस्तों ये चैप्टर छोटा सा ही सही आपको आसानी से समझ आ गया होगा। हमने पिछले वीडियो के अंदर वेजिटेशन को कंप्लीट किया था और आज वाइल्ड लाइफ को कंप्लीट किया। इस चैप्टर के नोट्स आपको मिल जाएंगे हमारे टेलीग्राम चैनल में, नाम है स्काई एजुकेशन ऑफिशियल, जरूर वहां पर जुड़ जाइएगा नोट्स के लिए। साथ ही साथ आपको रेगुलर अपडेट्स हम देते रहेंगे स्काई एजुकेशन ऐप पर, प्ले स्टोर से उसे डाउनलोड कर लीजिएगा। कुछ भी डाउट हो तो मैं आपको इंस्टाग्राम पे मिल जाऊंगा, मेरा आईडी है राजगोर जयेश वी. तो जरूर मिलेंगे फिर एक बार कुछ और नई वीडियोस के साथ, तब तक के लिए do like, share and subscribe.